तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल kpm fantasyexpert पर। और भाई आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो हीरो CPL T20 league खेली जा रही है, इसका भाई जो आज के दिन का मतलब मॉर्निंग में मैच खेला जाएगा, तो आप बोल सकते हो आज के दिन का या कल के दिन का भी बोल सकते हो। तो जो मैच खेला जाएगा, जो टूर्नामेंट का ग्यारहवां मैच है, जो कि खेला जाएगा Saint Lucia Kings versus Barbados Royals के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बस आपको वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक कंप्लीट देखना है और इजीली भाई ये मैच आपके लिए बेहतरीन बन जाएगा। बस आपको वीडियो ध्यान से देखनी है और अगर आप वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो तो गारंटी है मेरी, आप इस मैच में लॉस लेकर नहीं जाओगे, ईजिली प्रॉफिट करोगे। साथ ही साथ भाई मैं जो टीम प्रोवाइड करवाता हूं, मैं आपको क्लियरली बता दूं, वो होती है भाई थ्री मेंबर के लिए। ग्रैंड लीग की भाई मैं स्पेशल पिक्स जरूर देता हूं, लेकिन काफ़ी यूजर्स के मेरे को कमेंट भी आ रहे थे वीडियोज़ में, टेलीग्राम पर भी मैसेज आ रहे थे कि भाई आपकी टीम से सिर्फ एंट्री फीस वापस आ रही है। तो भाई एंट्री फीस भी वापस आ रही है, वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैं three member head to head team पर मेन फोकस रखता हूं, क्योंकि जो मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा भाई मैं कभी ग्रैंड लीग नहीं खेलता और मैं ग्रैंड लीग काफ़ी लोगों को जीता चुका हूं बस अपनी पिक्स बता के। तो अगर आप वीडियो को देखोगे ना तो आपको यहाँ पर कुछ ऐसे प्लेयर्स, तीन से चार ऐसे प्लेयर बता दूंगा जिनसे आप ग्रैंड लीग में हंड्रेड परसेंट, मैं ये नहीं बोल रहा दस परसेंट, बीस परसेंट, नब्बे परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट, मैं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट काफ़ी अच्छी रैंक लेकर आओगे। काफ़ी अच्छी रैंक का मतलब होता है भाई हंड्रेड के अंदर रैंक लेकर आना, यानी कि आप सौ मेंबर के अंदर आ जाओगे। तो अगर आप यहाँ पर मानकर चलो कि यहाँ पर आप सौ मेंबर के अंदर आ रहे हो तो भाई आपकी विनिंग कितनी होगी वो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। अगर आप मान लो एक सौ बीस तक भी आ रहे हो तो भी आपकी नौ सौ रुपये की विनिंग हो जाएगी, और एक दिन में अगर आप नौ सौ रुपये विन कर रहे हो ना तो मेरे हिसाब से कम नहीं होनी चाहिए वो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब अगर भाई बात करें यहाँ पर मैच की, तो मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग है। दोनों टीम्स की बात करें तो दोनों ही टीम्स पता नहीं कहाँ कहाँ पर, एक बिल्कुल ऊपर एक बिल्कुल नीचे। बिल्कुल नीचे तो नहीं कहेंगे हम यहाँ पर सेंट लूसिया किंग्स को, बट बारबाडोस रॉयल्स की टीम एकमात्र ऐसी टीम है टूर्नामेंट की जो अभी तक अनडिफीटेड है। सेंट लूसिया किंग्स की बात करें तो भाई ये देखो थोड़ी सी मतलब ऊपर नीचे चल रही है टीम। एक चीज मैं आपको क्लियर बता दूं, यहाँ पर अगर आपको स्टैट्स चाहिए ना किसी भी प्लेयर के, तो मेरे को टेलीग्राम पर मैसेज कर देना, मैं स्टैट्स दे दूंगा। जो लोग आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं ना उससे मतलब कुछ नहीं होने वाला भाई उन स्टैट्स से, मैं क्लियर बोल रहा हूं आपको। जो लोग आपको दिखा रहे हैं इनका ये स्टैट्स है, ये वो है, ये वो है, कुछ नहीं है भाई। जो चीज़ें है वो आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएंगी, और अगर वो चीज़ें ना हो ना तो आके कमेंट करना, चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। लेकिन अगर वो चीज़ें होती है ना तो चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिए और सब्सक्राइब ही रखिएगा, ठीक है। और कमेंट में आप तारीफ भी कर सकते हो अगर जो चीज़ें मैं आपको बोलूँ वो होती है तो, ठीक है। अब यहाँ से भाई सबसे पहले मैं उन उन प्लेयर्स के बारे में बात करूंगा, क्लियरली बता देता हूं जो प्लेयर आपको खेलते दिखेंगे। जो प्लेयर अभी तक नहीं खेला एक भी मैच उसके बारे में भाई बात नहीं करूंगा, उनके बारे में बात करेंगे टेलीग्राम चैनल पर। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, और इस मैच की जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी ना वो मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा।
अब चलिए भाई यहाँ पर बात करते हैं मैच की। तो मैच से पहले भाई ग्राउंड की बात करें तो भाई एवरेज स्कोर यहाँ पर देखने को मिलेगा। सेंट लूसिया का ग्राउंड है, तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं क्लियरली बात है, एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि टीम्स अच्छा खेल जाते हैं तो हाई स्कोरिंग देखने को मिलता है, और वेस्ट इंडीज में भाई हाई स्कोरिंग होते रहते हैं, ठीक है। यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें, Quinton de Kock must pick रहेगा। इसके अलावा निरोशन डिकवेला जीएल मिनी जीएल के लिए अच्छा प्लेयर है, डेवन थॉमस जीएल मिनी जीएल के लिए अच्छा प्लेयर है। लेकिन जो यहाँ से जॉनसन चार्ल्स है, इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पर देखिए जो डेवन थॉमस है, लास्ट मैच में इसने जो पॉइंट्स लिए ना वो भाई यहाँ से लिए बॉल, बॉलिंग करके, ठीक है। और उससे पहले भाई यहाँ पर लिए थे फील्डिंग से, ना बैटिंग से। ए, पहले मैच में कोई पॉइंट था ना इस मैच में कोई पॉइंट था, ठीक है। और बॉलिंग भाई ये कोई प्रॉपर बॉलर नहीं है, लक के ऊपर पॉइंट मिले थे। फिर भी अगर आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर ट्राई कर रहे हो तो जीएल मिनी जीएल में इन दोनों को ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा जॉनसन चार्ल्स सिक्सटी परसेंट सिलेक्शन है, आपके मोस्टली ओपोनेंट इसको लेकर आएंगे। लेकिन अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग आते हैं सेंट लूसिया किंग्स की तो हम लेकर चलेंगे, अदरवाइज ड्रॉप करके चलेंगे। बात करते हैं भाई बैटिंग सेक्शन में, फाफ डु प्लेसिस आपके लिए एक मस्ट पिक रहेगा, इवन कैप्टनसी का भी अच्छा ऑप्शन रहेगा, चलने को चल सकता है, फ्लॉप होने के चांसेस ना के बराबर है, मतलब बहुत कम है, बट Cricket है, अनप्रिडिक्टेबल चीज है, कुछ भी हो सकता है, बट काफी हाई चांसेस है कि आपको परफॉर्मेंस करके देगा। डेविड मिलर कंसिस्टेंसी के साथ रन्स बनाता है, बस इनके साथ दिक्कत एक ही है कि कभी भाई ये वन डाउन लास्ट मैच में वन डाउन आकर छत्तीस बॉल पर साठ बनाए और अगले मैच में हो सकता है पांचवें नंबर पर खेलता दिखे, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, अगर आप ट्राई करना चाहो कर सकते हो, रिस्क मानते हो तो छोड़ भी सकते हो। इसके अलावा टिम डेविड भाई बहुत नीचे बैटिंग करेगा, ठीक है। और अगर भाई मान लो हो जाता है कि भाई इनकी विकेट ही ना गिरे तो भाई हो सकता है मान लो चौदह पंद्रह ओवर तक एक या दो ही विकेट गिरे तो फिर ये ऊपर आ सकता है ना। और इसके अलावा भाई ज़्यादा चांसेस नहीं है। आजम खान अगेन भाई वही बात है, अगर भाई बैटिंग आएगी तो भाई, उम, काफ़ी नीचे आएगी वैसे नॉर्मली, और ऊपर बैटिंग कब आएगी जब भाई सामने वाली टीम मतलब इनकी टीम के विकेट्स नहीं गिरेंगे। इसके अलावा मार्क डयाल अगर इस मैच में खेलता है तो मस्ट पिक रहेगा, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर रहा है, ठीक है। बट अगर अभी लास्ट मैच नहीं खेला तो मैं मान के चल रहा हूँ शायद ना खेले, तो नहीं खेलेगा तो ट्राई करने का कोई चांस नहीं है। हैरी टेक्टर की बैटिंग पाँच छह नंबर पर करवा रहे हैं, जो इनका नेचुरल पोजीशन नहीं है, नंबर चार पर अगर ये आता है तो इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, बट अभी के लिए ड्रॉप करके चलेंगे। नीचे आ जाते हैं भाई अकीम अगस्टे के ऊपर, भाई जीएल मिनी जीएल में ही ट्राई कीजिएगा, कभी बैटिंग मिलते कभी मतलब टीम ये प्लेयर ऐसे जो टैलेंटेड है बट टीम इनका यूज अच्छे से नहीं कर पाती क्योंकि इनसे बड़े प्लेयर्स टीम में ऑलरेडी खेलते रहते हैं तो उनका यूज ज़्यादा होता है। लॉरेन लेग के साथ भी भाई यही बात रहेगी। बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन, जो सबसे मतलब आपके लिए इंपॉर्टेंट सेक्शन रहेगा। रोस्टन चेज यहाँ से मेरे हिसाब से मस्ट have pick होने चाहिए। बाकी देखिए अगर आप मान रहे हो कि ये प्लेयर अच्छा नहीं है तो आप ड्रॉप कर सकते हो, बट प्लेयर काफ़ी शानदार है। पिछले सीपीएल्स के रिकॉर्ड उठा लो, सबसे ऊपर अगर बंदे का नाम ना मिले तो मेरे को बोल दीजिएगा।
इस मैच में स्टार्टिंग का फेज है और भाई पिच अभी चेंज हुई है तो हो सकता है भाई यहाँ पर इनकी फॉर्म भी चेंज हो और भाई बेहतरीन प्लेयर है यार, बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगा। अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आती है ना इनकी तो, तो आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग इनकी मतलब पहले अगर ये बॉलिंग करते हैं तो आपके लिए नॉर्मल पिक या रिस्की पिक हो जाएगा, ड्रॉप भी कर सकते हो। सेकंड इनिंग में बॉलिंग में मस्ट पिक हो जाएगा। डेविड वीजे हमारी टीम में हंड्रेड परसेंट रहेगा, इवन फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में कैप्टनसी दे देंगे। सेम भाई जेसन होल्डर अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करता है तो भाई कैप्टन तो नहीं बनाऊंगा बट वीसी जरूर बनाऊंगा इसे। रकीम कॉर्नवेल लास्ट मैच खेला नहीं था, अगर खेलेगा तो मस्ट पिक रहेगा, बट अभी के लिए मैं ड्रॉप करके चलूंगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें तो जे ग्रीव्स का टीम अच्छे से यूज नहीं कर पा रही। सेम भाई आर प्रिस्मस के लिए और जो कॉर्बिन बॉश है पहले मैच में अच्छा यूज हुआ था और उसके बाद भाई अच्छा यूज इनका नहीं हुआ है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब अगर बात करें बॉलिंग सेक्शन में अल्जारी जोसेफ मस्ट पिक रहेगा, first inning second inning matter नहीं करती। ओबेद मकोय मस्ट पिक रहेगा, first inning second inning matter नहीं करती। स्टॉक स्कॉट कुगलिन लास्ट मैच में सिलेक्शन देखे भाई बंदे का सिर्फ बावन परसेंट है और मैंने क्या बोला था कि अगर पहले बॉलिंग करेगा ना तो हंड्रेड परसेंट हमारी टीम में रहेगा। एक सौ तीन पॉइंट देकर गया, आप खुद सोच सकते हो क्या परफॉर्मेंस रही होगी। नीचे अगर बात करें ओशन थॉमस की, अगर भाई इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो ही हम ट्राई करेंगे, अदरवाइज ड्रॉप करके चल देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। मुजीब खेल नहीं रहा, कैसे कि विलियम्स लास्ट मैच खेला नहीं है। इसके अलावा जेवियर रॉयल्स एक बहुत बड़ी डिफरेंशियल पिक रहेगा अगर यहाँ पर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो। और लास्ट मैच में भी पहले बॉलिंग में पचपन पॉइंट देखे गए आठ परसेंट सिलेक्शन के साथ, और लास्ट मैच में मैंने यही प्रिडिक्शन की थी, फर्स्ट इनिंग में विकेट निकाल के देगा आपको। एडन वाल्स लास्ट मैच में भाई ज़्यादा इन्हें बॉलिंग नहीं मिली, एक या दो ही ओवर मिले थे, अदरवाइज भाई बहुत शानदार प्लेयर है। अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आती है ना टीम की तो हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में होना चाहिए। अभी के लिए मैं यहाँ से जेवियर रॉयल्स को लेकर चल रहा हूँ या एडन वाल्स, किसी को भी ले लो, वो तो भाई इनकी बैटिंग बॉलिंग के ऊपर डिपेंड करेगा। कैप्टनसी की अगर बात करें यहाँ से अभी के लिए मैं काइल मेयर्स को एज ए सेफ्टी पर मतलब सेफ्टी पर्पज से मैं इसे कैप्टन दे रहा हूँ, अदरवाइज मेरी टीम में ये ना तो कैप्टन रहेंगे ना वीसी रहेंगे, क्योंकि मेरे को काफ़ी रिस्की प्लेयर लगता है। हाँ चल रहा है दो तीन मैच से अच्छा चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट मैच देखो इक्यासी पॉइंट, उससे पहले एक सौ अट्ठानवे, उससे पहले भाई यहाँ पर आप देखोगे तो एक सौ तीन पॉइंट है। बट मैं अभी भी इनको सीवीसी में रिकमेंड नहीं करूंगा। मेरा कैप्टन यहाँ से अगर सेंट लूसिया किंग्स पहले बैटिंग कर, बॉलिंग करती है तो भाई यहाँ से कैप्टन मेरा हो जाएगा डेविड वीसे, वीसी हो जाएगा भाई मेरा यहाँ से फाफ। इसके अलावा भाई अगर यहाँ से एक और सीवीसी चाहिए तो भाई यहाँ से अल्जारी जोसेफ भी आपके लिए बहुत शानदार प्लेयर रहेगा एज ए सीवीसी। आप इन दोनों को भी सीवीसी लेकर जा सकते हो या फिर अगर आप चाहो तो थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हो चीज़ों को, ठीक है। जो फाइनल पिक रहेगी सीवीसी की वो मैं टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। अगर सेकंड इनिंग में बारबाडोस रॉयल्स की टीम बैटिंग करती है तो भाई क्विंटन डिकॉक भी मेरी टीम का कैप्टन हो सकता है। अभी के लिए मैं कैप्टन दे रहा हूँ काइल मेयर्स को, वीसी दे रहा हूँ फाफ डु प्लेसिस को। जो भी चेंजेस होंगे उनकी बात हम टेलीग्राम पर करेंगे। अभी के लिए आप इस टीम को सेव कर लीजिएगा। अगर इस टीम में कुछ भी चेंजमेंट होता है तो आप मतलब टेलीग्राम पर अपडेट रहिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम चैनल तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि भाई वहां पर ही फाइनल अपडेट मैं प्रोवाइड करवा पाऊंगा। अब यहां से ग्रैंड लीग की बात करें तो भाई ग्रैंड लीग में आपके लिए अगर भाई यहां पर बारबाडोस रॉयल्स पहले बॉलिंग करते तो ग्रैंड लीग में आपके लिए ओबेद मकोय कैप्टन रहेंगे। सेकंड इनिंग में भाई एडन वॉल्स को आप कैप्टनसी में दे सकते हो। रोस्टन चेज सेकंड इनिंग में अगर बॉलिंग आते हैं सेंट लूसिया किंग्स की तो कैप्टन आपके लिए अच्छे रहेंगे। इसके अलावा भाई यहाँ पर फाफ को आप चाहो तो कैप्टन भी दे सकते हो ग्रैंड लीग में। इसके अलावा भाई देखिए जो डिफरेंशियल कैप्टन रहेंगे या पिक रहेंगे आपके लिए, वो यहाँ से रहेंगे भाई मार्क डयाल रहेगा। इसके अलावा भाई अगर बात करें तो यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में कॉर्बिन बोश रहेगा, रकीम कॉर्नवाल खेलता है तो ये भी रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। अभी के लिए अगर टीम के फाइनल प्रीव्यू की बात करें तो इस टीम को आप सेव करके कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। अगर इस टीम में कुछ भी चेंजेस होंगे तो उसकी डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पर दे दूंगा। और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, जो लॉजिकल पिक्स मैंने आपको बताई है वो अच्छी लगी हो, अगर आपको चीज़ें समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक किए लाइक करके अपनी सहमति जरूर जताइएगा। दूसरी बात, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ दोस्तों आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर। और भाई मैच मॉर्निंग में चार बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा, मैं मैंने स्टार्टिंग में बताया था और अभी भी बता रहा हूँ, तो चार बजे के अलार्म सेट कर लीजिएगा। मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।